हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर हितेश कारिया, फिर से एक बार आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल पे। हमने शुरू की था क्लास 11th का Systematics of Living Organisms, lecture 1 हम पढ़ चुके हैं, अब आगे बढ़ेंगे। I hope आप लोगों को हमारा कंटेंट अच्छा लग रहा है। अगर अच्छा लग रहा है तो डेफिनेटली लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए। आपके लाइक्स, आपके पॉजिटिव कमेंट्स हमारे लिए एटीपी का काम करते हैं। हम ऐसे ही अच्छा अच्छा कंटेंट आप लोगों के लिए बनाते रहेंगे और आपकी बायोलॉजी की तैयारी पूरी यहां पे करवा के लेंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। बच्चों, हमने ये पढ़ा था कि हमारी इस धरती पर there is a huge biodiversity, है ना। बायोडाइवर्सिटी का मतलब क्या है? What is the meaning of the word diversity? Variation in the different types of living organisms. In fact अगर हम नंबर न्यूमेरिकल डेटा देखें तो बेटा धरती पे 1.7 टू 1.8 मिलियन Species अभी तक डिस्कवर हो चुके हैं। मतलब अगर हम इसे लैक्स में कन्वर्ट करें तो करीब करीब 17 से 18 lakh species of plants and animals हमारे धरती पे डिस्कवर हो चुके हैं, राइट। अब एज अ बायो स्टूडेंट अगर हमें इस Living Organisms के बारे में पढ़ना है तो हमारे टास्क को हमें इजी करना पड़ेगा, राइट। चलिए एक एग्जांपल देख लेते हैं। सपोज मैंने आपको एक जंगल में जाके छोड़ दिया या बहुत सारे एनिमल्स मैंने आपके सामने रख दिए। अब देखिए यहां पर आपको एक जिराफ भी दिख रहा है, आपको एक पैंथर भी दिख रहा है, आपको एक एलिफेंट भी दिख रहा है, आपको एक लायन भी दिख रहा है, आपको पेड़ दिख रहा है, आपको हर तरह के प्लांट्स और एनिमल्स यहां पर दिख रहे हैं। अब इसमें से मैं अगर आपको बोलूं कि आपको इसमें से एनिमल्स को स्टडी करना है, बेटा आप अगर एक एक एनिमल्स को आप स्टडी करने जाओगे ना, हमें 7 जन्म भी कम पड़ जाएंगे, ठीक है। तो हमें कुछ आइडिया लगाना पड़ेगा। तो अब देखो मैंने क्या देखा कि इन सभी एनिमल्स में बहुत डिफरेंसेस है, लेकिन एक कॉमन फैक्टर है कि ये सारे के सारे मिल्क प्रोड्यूसिंग एनिमल्स हैं, ये सबके पास मैमरी ग्लैंड्स हैं, है ना। तो हमने इन्हें एक Class में डाल दिया और उस Class को हमने नाम दे दिया मैमेलिया, या जिसे हम कहते हैं mammals. So all milk producing animals को हमने एक कैटेगरी में डाल दिया जिसे हम कहते हैं Class मैमेलिया, ठीक है। चलिए अब इसी तरह से अगर हम प्लांट्स की बात करें, आप देखिए आपके सामने कितने अलग-अलग वैरायटी ऑफ प्लांट्स यहां पर प्रेजेंट हैं। सबके फीचर्स अलग हैं, कोई साइज में बड़ा है, कोई साइज में छोटा है, किसी को स्पाइन्स है, हर एक का लीफ का शेप अलग है, राइट। कोई, कोई एकदम पॉइंटेड सुई जैसी किसी के पत्ते, किसी के पत्ते गोल गोल आकार के हैं। मतलब there, there is a lot of difference in their morphological characters. लेकिन इन सब में एक कॉमन प्रॉपर्टी है कि they all contain the chlorophyll pigment. मतलब ये सभी अपना खाना खुद बना सकते हैं बाय फोटोसिंथेसिस। मतलब क्या कि ये सारे के सारे है तो प्लांट्स ही ना। तो हमने क्या किया, हमने इन्हें एक कॉमन बड़े ग्रुप में डाल दिया और हमने इस ग्रुप को नाम दे दिया kingdom Plantae. Are you all understanding? So जब भी हमें ऑर्गेनिजम्स को स्टडी करना होता है हम उन्हें ग्रुप्स में डालते हैं। चलिए अब आगे देखते हैं। सी, खाली ग्रुप्स बनाना इंपॉर्टेंट नहीं है, हमें उन ग्रुप्स को एक प्रॉपर Order में रैंक देना पड़ेगा, है ना। तो इस रैंकिंग को हम कहते हैं हायरार्की। हायरार्की वर्ड का सिंपल मीनिंग है द रैंकिंग ऑफ कैटेगरीज, ठीक है। हमने, हम जितनी भी अलग-अलग कैटेगरीज में ऑर्गेनिजम्स को डिवाइड करेंगे हमें उन्हें एक रैंक देना पड़ेगा, ठीक है। तो आइए देखते हैं कि बायोलॉजी में हम रैंकिंग किस तरह से देते हैं। सबसे हाईएस्ट रैंक, ओके, सबसे हाईएस्ट रैंक जो ऑर्गेनिजम्स का है उसे कहते हैं Kingdom. अगर हम ऊपर से नीचे देखें तो सबसे हाईएस्ट जो Taxonomic कैटेगरी है उसे कहते हैं Kingdom. फिर Kingdom के नीचे अगली कैटेगरी आती है Phylum, right. Now I want you to note one point here. जब हम एनिमल्स की बात करते हैं तो उसके कैटेगरी को हम कहते हैं Phylum, लेकिन यहां पर अगर हम प्लांट्स की बात करें तो प्लांट्स के लिए हम Phylum वर्ड यूज नहीं करते, हम यूज करते हैं the word Division. दोनों हैं एक ही लेवल पे, दोनों का रैंक सेम है, लेकिन हम वर्ड अलग यूज करते हैं। एनिमल्स के केस में we use the word Phylum और प्लांट्स के केस में we use the word Division. अब उसके नीचे जब हम सीढ़ी उतरते हैं तो अगले Taxonomic कैटेगरी को हम कहते हैं Class, उसके नीचे Order, उसके नीचे Family, उसके नीचे Genus और सबसे आखिर में Species, राइट। तो सी, जब हम ऊपर के कैटेगरीज की बात करते हैं ना मेरे बच्चों, these are categories with more general characters, और जितना हम नीचे की तरफ बढ़ते जाते हैं these are categories with more specific characters, ठीक है। So from kingdom till species, these are the taxonomical hierarchy. Are you all understanding my point? अच्छा, अब अगर हमें एग्जाम में पूछा जाए मेरे प्यारे बच्चों, हमें इसी Order में याद रखना है, तो सर अब इसे कैसे याद रखेंगे? तो चलिए इसे याद रखने के लिए आपको एक निमोनिक दे देते हैं। हमने यहां पर क्या बनाया है, King Philip came over for good soup, because हम इसका Order चेंज नहीं कर सकते, राइट। तो चलिए, K for king, K for kingdom, P for Philip, P for phylum, C for came, C for class, O for over, O for order, F for for, F for family, G for good, G for genus, S for soup, S for species. तो हम क्या निमोनिक याद रखेंगे? King Philip came over for good soup. तो किंग फिलिप को सूप बहुत पसंद है, हमने उन्हें सूप पीने के लिए इनवाइट किया, वो बहुत अच्छा सा सूप पीने के लिए हमारे घर पे आ गए, right. So kingdom, phylum, class, order, family, genus and species, these are the taxonomical hierarchies. अच्छा, अब अगर हमें इस रैंकिंग में, मान लीजिए इस रैंकिंग में अगर हमें ह्यूमंस को क्लासिफाई करना है, चलिए देख लेते हैं हम कैसे क्लासिफाई करेंगे। Now all the human beings in the world they belong to kingdom Animalia. हम सब एनिमल्स हैं तो हमारा Kingdom होगा एनिमेलिया। Now under Animalia हमारा जो Phylum है वो होगा phylum Chordata, because we all have a vertebral column which is developed from the notochord, so we come under phylum Chordata. Then उसके under we all, we are all milk producing animals, so we come under class Mammalia, right? Then Mammalia के नीचे हमारा Order होगा primates, so all human beings belong to order Primata, या जिसे हम कहते हैं primates. Then primates के नीचे हमारी जो Family ह्यूमन बींग्स की उसे कहते हैं Hominidae. We all belong to the Hominidae family. हमारा Genus है होमो और हमारा जो Species नेम है वो है सेपियंस, राइट? तो देखिए यहां पर हमारा Kingdom हो गया Animalia. Then since we are animals we will use the word phylum, तो Phylum हो गया कॉर्डेटा, हमारी Class हो गई मैमेलिया, हमारा Order हो गया प्राइमेटा, हमारी Family हो गई होमिनिडे, then हमारा Genus हो गया होमो एंड हमारा Species नेम हो गया sapiens. So this is how we classify organisms using the taxonomical category ranks. ठीक है, तो सी हमने यहां पर क्या वर्ड यूज किया है, टैक्सॉन। ये जितने भी रैंक्स मैंने आपको बताए, kingdom, phylum, family, order, genus, species, जो भी है, हर ग्रुप को, हर कैटेगरी को हम कहते हैं taxon. The simple meaning of the word taxon is a group, right? अब ये वर्ड किसने बनाया था? The word taxon was coined by a scientist जिनका नाम था एच जे लैम। इन्होंने ये वर्ड हमें कॉइन करके दिया था। अब इसका डेफिनेशन क्या है? A taxon is a taxonomic group of any rank in the system of classification. मतलब जब हम ऑर्गेनिजम्स को क्लासिफाई करते हैं और उन्हें रैंक्स देते हैं, every rank is called as a taxon. चलिए अब देखते हैं कि Species क्या है। Let us try to understand this very clearly. Okay, species एक प्रिंसिपल नेचुरल टैक्सोनॉमिक यूनिट है। अब यहां पर प्रिंसिपल का मतलब क्या हो गया बच्चों? मेन। मतलब जब हम क्लासिफिकेशन की शुरुआत करते हैं तो सबसे छोटा टैक्सोनॉमिक यूनिट जिसमें हम ऑर्गेनिजम्स को डालते हैं सबसे पहले, उसे कहते हैं species. It is the main natural taxonomic unit. ठीक है, अच्छा अब इसका डेफिनेशन हम कैसे लिखेंगे, ध्यान से समझिए। It is a group of organisms that can interbreed under natural conditions to produce a fertile offspring. ध्यान से सुनिए बच्चों, Species एक ऐसा ग्रुप ऑफ Organisms हैं जिस ग्रुप के मेंबर्स सिर्फ आपस में, मतलब उसी ग्रुप के किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म के साथ रिप्रोड्यूस कर सकते हैं और एक फर्टाइल ऑफस्प्रिंग पैदा कर सकते हैं। अब फर्टाइल का मतलब क्या कि वो ऑफस्प्रिंग, वो बच्चा जब बड़ा होकर रिप्रोड्यूस करेगा तो वो भी रिप्रोडक्शन करने के कैपेबल होना चाहिए, वो भी आगे चलकर एक ऑफस्प्रिंग पैदा करने के कैपेबल होना चाहिए। तो ऐसे ग्रुप ऑफ Organisms को हम कहते हैं Species. चलिए एक एग्जांपल से समझते हैं। आप देखिए आपके सामने ये एक प्यारा सा कुत्ता है जिसका नाम है द ग्रेट डेन, और एक ये एग्रेसिव कुत्ता है, छोटा चूहे जैसी इसकी शक्ल है, आप देख सकते हैं, इसका नाम है चिवावा, राइट। अब आप बोलेंगे सर ये दोनों कुत्ते हैं, डेफिनेटली ये दोनों कुत्ते हैं, लेकिन आप देखिए इनका मॉर्फोलॉजिकल फीचर्स आप देखिए, दोनों दिखने में अलग है, दोनों का साइज अलग है, दोनों का कलर अलग है, लेकिन ये है तो दोनों कुत्ते ही, ब्रीड अलग है लेकिन है दोनों कुत्ते ही, राइट। तो अगर ये ग्रेट डेन और चिवावा कभी शादी करके हनीमून मनाते हैं तो आप पूछोगे सर क्या ये बच्चा पैदा कर सकते हैं? डेफिनेटली बच्चा पैदा कर सकते हैं। It will be a cross breed but it will belong to the same species, right. लेकिन अगर आपने एक ग्रेट डेन को एक गधी के साथ हनीमून पे बच-, अ, अ, भेज दिया तो वो बच्चा नहीं पैदा कर पाएंगे, राइट। तो डेफिनेशन क्या बोलता है? Group of organisms which can interbreed under natural conditions to produce a fertile offspring, मतलब वो बच्चा भी आगे जाकर आगे बच्चे पैदा करने का कैपेबल होना चाहिए, राइट। अब यहां पर एक एक्सेप्शन है, देखिए आपके सामने ये एक प्यारा सा मेल डोंकी है, ठीक है। ये तो भाई आपको दूर से भी आपको देख के पता चल जाएगा कि डोंकी है, है ना, लेकिन आप जानवर पे ध्यान दीजिए, उसके ऑर्गन पे ज्यादा ध्यान मत दीजिए, ठीक है। ये है हमारा मेल डोंकी। अगर एक मेल डोंकी को आपने एक फीमेल हॉर्स के साथ ब्रीड कराया, देखिए पहले तो ये नेचुरली ब्रीड नहीं कर सकते, लेकिन हम इनका क्रॉस ब्रीडिंग करवाते हैं क्योंकि इनका जो ऑफस्प्रिंग आएगा ये हमारे बहुत काम का होता है, हमने पढ़ा है म्यूल के बारे में, राइट। हाँ, तो if a male donkey breeds with a female horse, अब यहां पर डोंकी एक कंप्लीटली अलग Species है, हॉर्स एक कंप्लीटली अलग Species है। अगर हम इनका ब्रीडिंग करवाते हैं तो इसका जो प्रोजेनी हमें मिलता है इसे कहते हैं म्यूल। तो यहां पर जो खच्चर आपको देखने मिलता है इस जानवर को हम कहते हैं म्यूल। लेकिन मेरे प्यारे बच्चों, क्या आप जानते हैं कि ये म्यूल आगे जाकर बच्चे पैदा नहीं कर सकता, ये अपनी रिप्रोडक्टिव एबिलिटी लॉस कर चुका होता है बिकॉज ऑफ क्रॉस ब्रीडिंग।
उनके अंदर कुछ क्रोमोसोमल डिफेक्ट्स आ जाते हैं जिसके वजह से वो बच्चा पैदा नहीं कर सकता, तो ऐसे म्यूल को हम कहते हैं स्टेराइल, राइट। अब देखो बेचारे म्यूल की तो क्या हालत हो गई, ना आप उसको डोंकी के Species में डाल सकते हो, ना आप उसको घोड़े के Species में डाल सकते हो, तो ये इन दोनों में से किसी Species को बिलोंग नहीं करेगा। आई बात समझ में? Only those organisms which can interbreed to produce a fertile offspring, they come under one species, right? अच्छा, Species का एक बहुत इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया है, all the members of the same species will have the same amount and type of genetic material. मतलब आप दुनिया का, अगर हम ह्यूमंस का एग्जांपल लें तो दुनिया का कोई भी ह्यूमन, चाहे वो बंदा इंडिया का हो, अमेरिका का हो, चाइना का हो, अफ्रीका का हो, हमारे सबके सेल्स में आपको सेम नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स मिलेंगे, दैट इज 46, और सबके क्रोमोसोम्स पे आपको वही जीन्स मिलेंगे जो आपके और मेरे क्रोमोसोम्स पे हैं, right. So all members of the species they have the same amount and type of genetic material, ठीक है। अच्छा, अब पहले बच्चों, पहले यह माना जाता था कि Species एक इनडिविजिबल यूनिट है, मतलब हम उसे और आगे फर्दर डिवाइड नहीं कर सकते। लेकिन जब टैक्सोनॉमी एडवांस हुई तो हमें पता चला कि according to modern taxonomy, okay, according to modern taxonomy हम Species को भी आगे डिवाइड कर सकते हैं। तो Species से आगे बन सकता है Sub Species, Sub Species से आगे बन सकता है वैरायटी, और वैरायटी के आगे जो यूनिट नीचे बनता है उसे हम कहते हैं पॉपुलेशन। मतलब वो हम एज पर नीड डिवाइड करते हैं, लेकिन अगर हम चाहें तो Species को भी आगे डिवाइड किया जा सकता है, ठीक है। फिर पहले यह माना जाता था कि Species स्टेबल है, मतलब जितने मेंबर्स बन गए बन गए बन गए और नहीं बनेंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। एक ग्रुप ऑफ Species के सारे मेंबर्स रिप्रोड्यूस करते हैं और वो अपने उनके नंबर कम ज्यादा हो सकते हैं ना। सी, कोई इंसान मरेगा तो पॉपुलेशन कम होता है, लेकिन अगर कहां पर कोई मरता है तो कहीं ना कोई कोई पैदा भी होता है, राइट। तो Species कोई स्टेबल टैक्सॉन नहीं है, उसका नंबर कभी कम भी हो सकता है, कभी नंबर ज्यादा भी हो सकता है। अभी आप देखिए कोरोना के टाइम पे कितने इंसान मर गए, तो क्या हम कह सकते हैं कि इंसान का Species स्टेबल है? बिल्कुल नहीं, ठीक है। पहले यह माना जाता था कि Species स्टैटिक है, स्टैटिक मतलब वो कभी मूव नहीं करता, मतलब सारे मेंबर्स आपको एक ही एरिया में मिलेंगे। पर मुझे बताइए, क्या इंडिया के लोग अमेरिका नहीं जाते? क्या ऑस्ट्रेलिया के लोग कभी इंडिया में नहीं आते? जाते हैं ना। हमारे लोग इंडिया जाते हैं, चाइना जाते हैं, नेपाल जाते हैं, जर्मनी जाते हैं। अच्छा, इसके आपने कभी देखा होगा बर्ड्स को, बर्ड्स भी माइग्रेट करते हैं from one country to another, from one state to another, right.
तो हम ये नहीं कह सकते कि Species एक एक स्टैटिक यूनिट है। ओके, Species एक जगह से दूसरे जगह मूव कर सकता है। चलिए अब कुछ एग्जांपल्स लेते हैं Species के, आपको मजा आएगा। देखिए आपके सामने कौन सा फ्रूट दिख रहा है? बिल्कुल सही, मैंगो। क्या आप जानते हैं मैंगो का scientific name is Mangifera indica? इसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे, पर इसका साइंटिफिक नेम है मैंजीफेरा इंडिका। अब आप देखिए आपके सामने आलू है, पोटैटो, इसका साइंटिफिक नेम है सोलैनम ट्यूब्रोजम। मेरे बच्चों ये नाम ध्यान से सुनिए क्योंकि ये आपको याद रखने कुछ एग्जांपल्स, ठीक है। तो पोटैटो का नाम है सोलैनम ट्यूब्रोजम। अब आप देखिए तुलसी का पौधा, हमारे इंडियन कल्चर में तुलसी को हम बहुत मान, मानता देते हैं, बहुत उसे इंपॉर्टेंस देते हैं, तुलसी की पूजा करते हैं और उसके बहुत सारे मेडिकल बेनिफिट्स हैं, है ना। तो तुलसी का साइंटिफिक नेम, चलो चलो बताओ बताओ, सोचो सोचो क्या होगा। चलो मैं बता देता हूं, तुलसी का साइंटिफिक नेम है Ocimum sanctum, Ocimum sanctum. And यहां पे आप देख सकते हैं एक लायन है और उसका साइंटिफिक नेम है पैंथेरा लियो। अब देखिए बायोलॉजी में जब भी हम किसी ऑर्गेनिज्म का नाम लिखते हैं तो उसको दो नाम देते हैं, एक नाम होता है, एक सरनेम होता है। अब यहां पर आप देखिए, यहां पर ये जो मैंजीफेरा इंडिका का इंडिका है, सोलैनम ट्यूब्रोजम का ट्यूब्रोजम है, ओसिमम सैंक्टम का सैंक्टम है और पैंथेरा लियो का लियो है। बेटा ये जो नाम है ये Species के नाम है, ठीक है। तो mango belongs to the species indica, potato belongs to the species tuberosum, tulsi belong to the species sanctum and lion belongs to the species leo. और ये जो फर्स्ट हमने नाम लिखे हैं Mangifera, Solanum, Ocimum and Panthera, मेरे बच्चों these are the genus name. Okay, ये इनके Genus के नाम है और यहां पर जो हमने नाम लिखे हैं ये इनके Species के नाम है। Are you understanding my point? So indica, tuberosum, sanctum, leo, these are the species which belong to the genus Mangifera, Solanum, Ocimum and Panthera respectively, right? तो I hope आप लोगों को Species का कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हमारा जो इसके ऊपर का Taxonomic category है उसे हम कहते हैं Genus, राइट? अब genus is a category which is larger than the species. मतलब ये देखिए, चलिए हम थोड़ा कलर चेंज करके आपको अच्छी तरीके से दिखा देते हैं। हमने कहा सबसे लोअर यूनिट है Species. अब Species से जब आप एक स्टेप ऊपर बढ़ेंगे तो अगले कैटेगरी को हम कहते हैं Genus, ठीक है। चलिए आइए Genus के बारे में समझते हैं। बच्चों Genus एक ऐसा क्लासिफिकेशन यूनिट है जो आप ना कि सिर्फ लिविंग Organisms के क्लासिफिकेशन में, लेकिन आप इसे फॉसिल के क्लासिफिकेशन में भी यूज कर सकते हैं, राइट। हमने आपको बताया फॉसिल क्या है। सी, जब भी कोई प्लांट या एनिमल मर जाता है और वो धरती के नीचे अगर बरी हो जाता है, बहुत सारी मिट्टी के लेयर्स उस पर चढ़ जाते हैं, तो उसकी बॉडी तो डिकम्पोज हो जाएगी, लेकिन उसके बॉडी के जो हार्ड पार्ट्स हैं उसका इंप्रेशन धरती पे रह जाएगा, उसका स्टैंप धरती पे रह जाएगा, तो ऐसे ऑर्गेनिजम्स को हम कहते हैं फॉसिल्स। तो फॉसिल्स को भी हम क्लासिफाई करने के लिए इस टैक्सोनॉमिक यूनिट का सहारा लेते हैं, राइट। चलिए अब देखिए यहां पर इसका डेफिनेशन क्या है Genus का। A group of species, a group of species bearing close resemblance to one another in their morphological characters. Okay, मतलब ऐसे Species जो अलग-अलग ग्रुप में आते हैं, जैसे कुत्ता एक Species है, बिल्ली अलग Species है। अब आप देखिए बिल्ली और कुत्ते में आपको कोई सिमिलैरिटीज नहीं दिखेगी, राइट। लेकिन अगर आप यहां पर देखिए आपके सामने एक टाइगर है, एक लायन है और एक लेपर्ड है, राइट। अब देखिए टाइगर एक कंप्लीटली अलग Species है, लायन एक कंप्लीटली अलग Species है और लेपर्ड एक कंप्लीटली अलग Species है। ये आपस में इंटरब्रीड नहीं कर सकते। लेकिन मेरे प्यारे बच्चों, अब आप ये इमेज को ध्यान से देखिए, क्या आपको एक टाइगर में, एक लायन में और एक लेपर्ड में कुछ समानता नजर आती है? डेफिनेटली। आप इनका स्किन कलर देखिए, आप इनके बॉडी के बाल देखिए, आप उनके चेहरे की जो नाक नक्शी है वो देखिए, ओके। ये सभी के पास चार लिम्स हैं, ये सभी कार्निवोर्स हैं, उनके कैनाइन दांत एक जैसे हैं, राइट, फ्लेश को काट के खाने के लिए। So in spite of belonging to different species, in spite of not being able to interbreed, but फिर भी दे शो सम रिजेम्बलेंस, उनमें आपस में कुछ समानताएं हैं। तो बच्चों इन सभी Species को हम एक कॉमन Genus में डालते हैं और इस Genus का नाम है Panthera. So see, tiger is a different species but belongs to genus Panthera. Lion is a different species but belongs to the genus Panthera, and leopard is a different species but belongs to the genus Panthera. क्यों? Because all these three species show some morphological resemblance. ठीक है, अब देखिए अगर मुझे इन तीनों का नाम लिखना है तो जो टाइगर है उसका Species नेम है टाइग्रिस और Genus नेम है पैंथेरा, तो हम टाइगर को कहेंगे पैंथेरा टाइग्रिस। अच्छा, लायन का जो Species नेम है वो है लियो और Genus नेम है पैंथेरा, तो हम लायन को नाम देते हैं पैंथेरा लियो। और लेपर्ड का Species नेम है पार्डस, लेकिन उसका Genus नेम है पैंथेरा, तो लेपर्ड को हम कहते हैं पैंथेरा पार्डस। आई बात समझ में? तो genus is a taxonomic unit which is higher than species. ऐसे Species जिनके अंदर रिजेम्बलेंस हमें मिलता है उन्हें हम डालते हैं इस कैटेगरी में जिसे हम कहते हैं Genus. तो एक बार डेफिनेशन देख लीजिए।
Group of species bearing close resemblance to one another in their morphological characters. बच्चों मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स का मतलब है एक्सटर्नल अपीयरेंस, उनका शेप, उनका साइज, उनका कलर, उनका बॉडी टाइप, इसे हम कहते हैं मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स। और ये आपस में इंटरब्रीड नहीं कर सकते, ठीक है। तो इस ग्रुप को हम कहते हैं Genus, राइट। चलिए अगर हम प्लांट्स की बात करें तो देखिए आपके सामने एक बैंगन रखा हुआ है और एक आलू रखा हुआ है। अब आप बोलेंगे सर ये दोनों थोड़ी सेम है। एब्सोल्युटली राइट बेटा, इन दोनों में दूर दूर तक कोई आपको दिखने में सिमिलैरिटीज नजर नहीं आ रही है, है ना। खाली एक कॉमन है, हम बैंगन और आलू की कॉमन सब्जी बनाते हैं, लेकिन they are completely different species. और आप एक आलू और बैंगन को क्रॉस ब्रीड करके कुछ नया प्लांट नहीं बना सकते। लेकिन अब देखिए मेरे प्यारे बच्चों, इनके अंदर भी कुछ सिमिलैरिटीज हैं। क्या सिमिलैरिटीज हैं, आइए देखते हैं। First point, both brinjal and potato plant show common phyllotaxy. Both brinjal and potato show a common pattern of venation and they both show a common pattern of inflorescence. Don't worry, आपको समझाते हैं। चलिए, फाइलोटैक्सी का मीनिंग है द अरेंजमेंट ऑफ लीव्स। मतलब अगर आप एक ब्रिंजल का पौधा देखेंगे, एक आलू का पौधा देखेंगे, इन्हें कंपेयर करेंगे, दोनों का pattern of arrangement of leaves आपको सेम मिलेगा, ठीक है। चलिए अब विनेशन का मतलब क्या है? The pattern of arrangement of veins. चलिए आपको ड्रॉ करके बता देते हैं। मान लीजिए ये एक पत्ता है, आप सबने देखा होगा पत्ते के बीच में एक मिडरिब होती है और उसमें से ये वेन्स निकलती है, है ना। आपने पढ़ा होगा दो टाइप के विनेशन होते हैं, reticulate venation and parallel venation. लेकिन बैंगन और आलू के पौधे में आपको सेम टाइप ऑफ विनेशन नजर आएगा, तो ये एक सिमिलैरिटी हो गई। एंड इनफ्लोरेसेंस का मतलब है, the word inflorescence is the pattern on of arrangement of flowers. मतलब एक बैंगन के पौधे पे जिस फैशन में आपको फ्लावर्स अरेंज मिलेंगे, उसी फैशन में आपको एक आलू के पौधे के भी फ्लावर्स अरेंज मिलेंगे। तो इन दोनों में सिमिलैरिटीज हैं, even though they belong to different species. So we put brinjal and potato under the same genus, और उस Genus का नाम है Solanum. Are you all understanding? तो brinjal and potato both belong to genus Solanum. तो अब देखिए इनका नाम हम कैसे लिखेंगे। ब्रिंजल के लिए let me change the colour so that we can highlight it for you. तो ब्रिंजल का साइंटिफिक नेम है सोलैनम Melongena and potato का साइंटिफिक नेम होगा Solanum tuberosum, right? So Melongena is the species name of brinjal and tuberosum is the species name of potato, and they both belong to the common genus that is Solanum, right? I hope this is clear my dear बच्चा लोग। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब अगली जो टैक्सोनॉमिक रैंक है, कैटेगरी है, उसे कहते हैं Family, राइट? ये देखिए यहां पर, तो हमने शुरू किया Species से, उसके अपर रैंक को कहते हैं Genus, अब Genus के ऊपर के रैंक को कहते हैं Family. So what is family? It is a group of closely related genera. Genera is the plural for genus. तो जब कई सारे जेनेरा या कई सारे Genus जो एक दूसरे को रिजेंबल करते हैं, जब उनमें कोई सिमिलैरिटीज हमें दिखती हैं, तो उन जेनेरा को हम एक ऊपर के कॉमन ग्रुप में डालते हैं जिसे कहते हैं Family, राइट? चलिए एग्जांपल देखते हैं प्लांट्स के केस में। अब आप देखिए यहां पर आपको चार अलग-अलग Genus के प्लांट्स मिलेंगे। Hibiscus is a different genus, Gossypium is a different genus, Sida is a different genus and Bombax is a different genus, है ना? चारों अलग Genus को बिलोंग करते हैं, लेकिन अब जरा उनके फ्लावर्स पे नजर डालिए, क्या आपको मॉर्फोलॉजिकल सिमिलैरिटीज नजर आ रही है? डेफिनेटली नजर आ रही है, है ना? तो अलग Genus होने के बावजूद अब हम उन्हें एक हायर कॉमन रैंक में डालते हैं, उसके, उसे कहते हैं Family, और इसके Family का नाम है Malvaceae. So the genus Hibiscus, the genus Gossypium, the genus Sida and genus Bombax, they belong to family Malvaceae, right? अगर हम एनिमल्स की बात करें तो अब देखिए यहां पर आपके पास चार अलग Genus के एनिमल्स हैं। Cat belongs to a different genus, cheetah belongs to a different genus. अभी हमने पढ़ा था lion and tiger, they both belong to the genus Panthera, है ना? ये चारों अलग Genus के हैं, लेकिन इनमें भी कुछ मॉर्फोलॉजिकल सिमिलैरिटीज हैं। So they all belong to cat family, right? And इस Family को हम कहते हैं family Felidae. So cat, lion, cheetah, tiger, they all belong to the cat family, that is family Felidae, right? Similarly अगर हम डॉग्स की बात करें तो देखिए यहां पर ये एक डॉग है और एक अफ्रीकन वाइल्ड डॉग है, दोनों का Genus अलग है, बट अगेन दोनों में कुछ कैरेक्टर्स की सिमिलरिटी आपको देखने मिलेगी, राइट? है कि नहीं? तो अब हम इन दोनों को एक कॉमन Family में डालते हैं, तो डॉग्स की Family को हम कहते हैं family Canidae. So all cats of the world, they come under family Felidae, and all dogs of the world, they come under the family Canidae. I hope this is clear to everybody, right? चलिए आगे बढ़ते हैं।
Now after family the next higher taxonomical rank is called as the order. Order को हम दूसरे वर्ड्स में we also use the word cohort, right? So order and cohort is one and the same. देखिए, from species we went to genus, from genus we went to family, now from family we go to the next category जिसे हम कहते हैं order. Now what is order? Closely related families showing definite affinities, right? अब जब Family में आपको कुछ सिमिलैरिटीज नजर आएंगी, एफिनिटी का मतलब है सम रिलेशनशिप, सम सिमिलैरिटी, तो उन सारे फैमिलीज को हम एक कॉमन ग्रुप में डालेंगे, हायर रैंक में डालेंगे, जिसे कहेंगे Order. चलिए एग्जाम्पल के साथ समझने की कोशिश करते हैं। सी, हमारे पास तीन Family के प्लांट्स हैं, Family Papaveraceae, Family Brassicaceae and Family Capparidaceae. ये नाम सुन के डर के भागे मत, एकदम इजी है, हमें यहां पर इनका कोई डिटेल याद नहीं रखना, खाली नाम याद रखने। सी, मैं आपको एक टिप देता हूं, whenever you come across a difficult technical term in bio, बस उसे बार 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 रिपीट करिए, उसे तीन चार बार बोलिए, आपको लर्न हो जाएगा। Papaveraceae, Brassicaceae, Capparidaceae, Papaveraceae, Brassicaceae, Capparidaceae. अब ये तीनों अलग Family के प्लांट्स हैं, ठीक है, लेकिन इनमें कुछ कॉमन प्रॉपर्टी है जिसके वजह से हम इन्हें एक कॉमन Order में डालेंगे। चलिए पहले वो प्रॉपर्टी समझते हैं। सी, लोअर क्लासेस में हमने फ्लावर का स्ट्रक्चर पढ़ा है, राइट? अब स्पेसिफिकली उसमें थोड़ा जो फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है उसको याद करने की कोशिश कीजिए। यहां पर देखिए, ये सेंटर में जो ये बाहर का पार्ट है इसे कहते हैं ओवरी, और ये अंदर वाला जो पार्ट है उसे कहते हैं ओव्यूल, ठीक है। अब यहां पर नोट करने की बात क्या है, थोड़ा ध्यान से देखिए। सी, ये जो स्ट्रक्चर है ओवरी का, ये जो स्ट्रक्चर है जिससे ये ओव्यूल अटैच हो रहा है, देखिए ये वाला सेंटर वाला पार्ट ओव्यूल है और ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट जिससे ओव्यूल अटैच्ड है ओवरी को, मेरे बच्चों इस पार्ट को हम कहते हैं प्लेसेंटा, ठीक है। अब सर प्लेसेंटा क्या है? प्लेसेंटा वो टिश्यू है जो ओव्यूल को ओवरी से अटैच करता है और यही टिश्यू आगे जाकर डेवलपिंग एम्ब्रियो को न्यूट्रिशन देगा। जब ये ओव्यूल में आगे जाकर फर्टिलाइजेशन होगा और एम्ब्रियो बनेगा तो उस एम्ब्रियो को न्यूट्रिशन देने का काम ये प्लेसेंटा करेगा, ठीक है। लेकिन अब यहां पर पॉइंट क्या है कि हर प्लांट में ये प्लेसेंटा का अरेंजमेंट आपको अलग दिखेगा। चलिए यहां पर समझने की कोशिश करते हैं, ध्यान से सुनिए। सी, अगर आप यहां पर ध्यान से देखेंगे, अब फर्स्ट इमेज पे कंसंट्रेट करिए। यहां पर ये जो सेंटर में स्ट्रक्चर दिख रहा है ये प्लेसेंटा है, और जो ओव्यूल्स हैं वो बाहर की तरफ से प्लेसेंटा को अटैच्ड है, राइट। मतलब यहां पर द प्लेसेंटा इज सेंट्रल. लेकिन अगर आप दूसरा इमेज देखेंगे, चलिए कलर चेंज करके आपको दिखा देते हैं, the placenta is on the outer side. जो प्लेसेंटा है ये देखिए, दिस इज द प्लेसेंटा, ये ओवरी के वॉल को अटैच्ड है on the on the boundary, on the peripheral side, and then वहां से ये जो है these are the ovules that are attached. क्या आप लोगों को ये प्लेसेंटा के अरेंजमेंट का डिफरेंस समझ में आ गया? See these are the ovules. तो यहां पर जो प्लेसेंटा है वो सेंट्रल है, राइट। तो ऐसे अरेंजमेंट को हम कहते हैं एक्सियल प्लेसेंटेशन, ठीक है मेरे बच्चों, इसे हम कहते हैं एक्सियल टाइप ऑफ प्लेसेंटेशन। और ये वाला जो प्लेसेंटा प्लेसेंटेशन का मेथड है इसे हम कहते हैं पेराइटल प्लेसेंटेशन, जहां पर प्लेसेंटा ओवरी को बाहर से अटैच्ड है टुवर्ड्स द पेरिफेरी, राइट। अब ये जो तीनों फैमिलीज हमारे पास हैं, ओके, पैपावेरेसिए, ब्रासिकेसिए एंड कैपेरिडेसिए, ये तीनों अलग फैमिली है, लेकिन इन तीनों में मेरे बच्चों हमें पेराइटल टाइप ऑफ प्लेसेंटेशन देखने मिलेगा, यानी कि ये वाला। इसीलिए तो ये कॉमन प्रॉपर्टी है तीनों में, अलग फैमिली होने के बावजूद। तो इन तीनों को हम एक कॉमन Order में डालते हैं और इस Order को हम कहते हैं order Parietales, right. So this is called as the order Parietales. So in spite of being in different family, they belong to the common order, that is Parietales. I hope I am clear with this. चलिए अब उसी तरह से अगर हम एनिमल्स की बात करें तो देखिए डॉग और कैट ये दोनों अलग फैमिली को बिलोंग करते हैं। डॉग की फैमिली को हम कहते हैं कैनिडे और कैट की फैमिली को हम कहते हैं Felidae. They both belong to different families. लेकिन अब ये दोनों फैमिलीज में भी कुछ सिमिलैरिटीज हैं, दोनों ही फ्लेश ईटिंग एनिमल्स हैं। आप पता है कि आपको पता है कि बिल्ली शिकार करके खाती है, आपने देखा होगा, कभी चूहे के पीछे शिकार कर रही है, कभी कबूतर का शिकार कर रही है, है ना। तो ये दोनों फ्लेश ईटिंग एनिमल्स हैं। तो इन दोनों फैमिलीज को हम एक कॉमन Order में डालते हैं और उस Order को हम कहते हैं Order Carnivora. So dog and cat, they belong to the common order और cohort, that is Carnivora. I hope I am clear with this. चलिए आगे बढ़ते हैं अब अगली taxonomic category of the higher rank जिसे हम कहते हैं Class. देखिए हमने शुरुआत की थी Species से, Species से आगे बढ़े Genus पे, Genus से आगे चढ़े Family पे, Family से ऊपर चढ़े Order पे, अब हम आ रहे हैं Class की तरफ। देखिए क्या कहा है, the assemblage of, assemblage मतलब अ ग्रुप और a collection of closely related orders. मतलब अब अगर आपको ऑर्डर्स में भी, अलग-अलग ऑर्डर्स में भी जब आपको कोई रिजेम्बलेंस मिलता है तो हम उसे एक कॉमन हायर टैक्सोनॉमिक रैंक में डालते हैं जिसे कहते हैं Class. चलिए यहां पर समझने की कोशिश करते हैं। अब देखिए यहां पर, अ, कैट है, डॉग है, लायन है, टाइगर है, बराबर। इन सभी का ऑर्डर्स अलग है, इन सभी, this all belong to the order Carnivora, बराबर है कि नहीं, राइट। एंड यहां पर आप देखिए, यहां पर और एक Order है जिसे हम लोग कहते हैं Order प्राइमेट्स या प्राइमेटा। तो एनिमल Kingdom में आपको दो Order मिलेंगे, that is Carnivora and Primata. अब ये अलग ऑर्डर्स हैं। अब प्राइमेटा ग्रुप में आप you can see humans, you can see, uh, monkey, gorilla, gibbons, chimpanzees, ये सब हम प्राइमेटा ग्रुप में डालते हैं, बराबर है। अब देखिए, लेकिन अलग-अलग Order में होने के बावजूद भी अब इनके अंदर भी कुछ कॉमन प्रॉपर्टी है। चलिए सोचिए जरा। यस, कॉमन प्रॉपर्टी ये है, all the animals belonging to order Carnivora and order Primata, they all are milk producing animals. सबके पास मैमरी ग्लैंड्स हैं, तो we put them under a common class which is, which is called class Mammalia. So all the carnivores and primates are mammals. ठीक है, they all have milk producing glands, they all give birth directly to young ones, they all nourish the young ones with their own milk. So they come under a common class, that is class Mammalia, right? चलिए अब इसके ऊपर चढ़ते सीढ़ी, let's go to the next higher taxonomic rank. Now the next one is called division और Phylum. मैंने आपको शुरुआत में बताया दोनों रैंक सेम ही है, सिर्फ प्लांट्स के केस में हम Division वर्ड यूज करते हैं और एनिमल्स के केस में हम Phylum वर्ड यूज करते हैं। So how do you define the assemblage of the group of closely related classes? जब क्लासेस में भी आपको सिमिलैरिटी देखने मिलेंगी तो ऐसे क्लासेस को हम एक हायर ग्रुप में, कॉमन ग्रुप में डालते हैं जिसे कहते हैं division in case of plants and phylum in case of animals, right? So this is the next category, phylum और Division. चलिए एग्जांपल देते हैं। देखिए आपके सामने एक सीड है जहां पर सीड में आपको दो पार्ट्स दिखने मिल रहे हैं, there are two parts. In parts को हम कहते हैं cotyledon. See this is a cotyledon and this is another cotyledon, right. तो इस सीड में आपको दो कॉटिलिडॉन्स देखने मिल रहे हैं। तो ऐसे सीड वाले प्लांट्स को हम कहते हैं डाइकॉटिलिडॉन प्लांट्स। अब ये कॉटिलिडॉन क्या है ये हम आगे प्लांट Kingdom में पढ़ेंगे, अभी के लिए सिर्फ इतना याद रखिए, seed with two cotyledons are called dicotyledons, but there are some seeds which have only one cotyledon. ये देखिए, this is the cotyledon, तो इसे हम कहते हैं monocotyledons, right. So seeds with two cotyledons are dicotyledons and seeds with one cotyledons are called monocotyledons. अब देखिए, चाहे दो कॉटिलिडॉन हो चाहे एक कॉटिलिडॉन हो, है तो सीड्स ही ना। तो ऐसे सीड बेयरिंग प्लांट्स को हम एक कॉमन Division में डालते हैं और इन्हें हम कहते हैं angiosperms. So all the seed bearing plants जिसमें the seeds are covered by fruits, ये सारे सीड्स फ्रूट्स के अंदर आते हैं, तो इन्हें हम एक कॉमन Division में डाल देते हैं जिसे कहते हैं एंजियोस्पर्म्स, राइट। अच्छा, अब अगर हम एनिमल्स की बात करें तो देखिए हमारे पास कितने क्लासेस हैं। हम टेंथ स्टैंडर्ड में एनिमल क्लासिफिकेशन में ये पढ़ चुके हैं। Under phylum Chordata we have class Cyclostomata, we have class Pisces, we have class Amphibia, we have class Reptilia, we have class Aves and just now we studied class Mammalia, right. तो ये अलग छह क्लासेस हमें देखने मिल रहे हैं, करेक्ट है, राइट। बट इन सब में एक कॉमन प्रॉपर्टी है कि they all have a notochord, मतलब during the stages of development इन सब के अंदर किसी ना किसी स्टेज में नोटोकॉर्ड रहा है। और हमारे केस में, मैमल्स में केस में, यही नोटोकॉर्ड आगे जाकर वर्टिब्रल कॉलम बन जाता है। तो इन सभी क्लासेस में ये कॉमन प्रॉपर्टी है। So we put all this six classes under a higher order जिसे कहते हैं phylum, and that is phylum Chordata, because they all showed the presence of notochord some time और the other. आई बात समझ में आप लोगों को, राइट? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब Division और Phylum के ऊपर की जो टैक्सोनॉमिक रैंक है उसे हम कहते हैं Sub Kingdom. चलिए अब what is a sub kingdom? Different divisions और फाइला शोइंग सिमिलैरिटीज। अब अगर आपको अलग-अलग डिविजन्स में कोई सिमिलैरिटी मिले प्लांट्स के केस में, और अलग-अलग Phylum में सिमिलैरिटीज मिले एनिमल्स के केस में, तो we put them in a higher category जिसे हम कहते हैं Sub Kingdom, राइट। चलिए एग्जांपल देखिए। सी, हमारे पास प्लांट की दो डिविजन्स हैं, एक है जिम्नोस्पर्म्स और एक है एंजियोस्पर्म्स। ये दोनों अलग Division है। क्या फर्क है? दोनों में सीड्स बनते हैं, बट जिम्नोस्पर्म्स में the seeds are not covered by fruits, तो ऐसे सीड्स को हम कहते हैं नेकेड सीड्स। लेकिन एंजियोस्पर्म्स में the seeds are covered by fruits, तो ऐसे सीड्स को हम कहते हैं कवर्ड सीड्स।
सीड्स के टाइप अलग हैं, बट सीड्स दोनों में बन रहे हैं ना, है तो सीड्स ही, राइट। तो जिम्नोस्पर्म्स और एंजियोस्पर्म्स को हम एक हायर कैटेगरी में डालते हैं जिसे कहते हैं सब Kingdom फेनेरोगैम्स। तो फेनेरोगैम्स किस सब Kingdom को कहते हैं, किस ग्रुप को कहते हैं? Plants that produce seeds, seed bearing plants come under phanerogams. अब अगर वो नेकेड होंगे तो जिम्नोस्पर्म में जाएंगे, Division में जाएंगे, और अगर वो कवर्ड होंगे तो वो एंजियोस्पर्म Division में जाएंगे। लेकिन सीड्स तो बन रहे हैं ना, तो we put them under sub kingdom phanerogams, right. अब देखिए यहां पर हमने क्या देखा, gymnosperms and angiosperms they come under sub kingdom phanerogams. तो फिर ऐसा भी तो एक प्लांट्स का ग्रुप होगा जिसमें सीड्स बनते ही नहीं हैं। मेरे प्यारे बच्चों, ऐसा जरूरी नहीं है कि धरती पर प्रेजेंट सभी प्लांट्स में आपको सीड्स बनते हुए मिलेंगे, नहीं, only phanerogams are the seed bearing plants. तो then the group of plants which do not produce seeds, उन्हें हम एक अलग सब Kingdom में डालते हैं जिन्हें हम कहते हैं क्रिप्टोगैम्स या cryptogamae. The biological pronunciation is cryptogamae, phanerogamae. Normally we call it cryptogams and phanerogams, right? So these are non seed bearing plants, whereas the phanerogams are seed bearing plants. अच्छा, अब मुझे एक बात बताइए, चाहे सीड ना बने या बने, पर है तो दोनों प्लांट्स ही ना। क्रिप्टोगैम भी प्लांट्स ही है, फेनेरोगैम्स भी प्लांट्स ही है, राइट। तो इस धरती पर जितने भी प्लांट्स हैं, अब हम चलते हैं हायर Taxonomic कैटेगरी की तरफ, the higher most, जिसे हम कहते हैं Kingdom. तो इस धरती पर जितने भी प्लांट्स हैं, we put them under kingdom Plantae. चाहे सीड बनते हो, चाहे ना बनते हो, चाहे पैराइटल प्लेसेंटेशन हो, चाहे एक्सियल प्लेसेंटेशन हो, are you getting my point? But ultimately all of them are plants, so we put them under the highest taxonomic rank, जिसे कहते हैं Kingdom प्लांटे। और जितने भी एनिमल्स इस धरती पर हैं, जितने भी animals, we put them under kingdom Animalia. चाहे वो पाइसीज हो, चाहे एम्फीबिया हो, चाहे साइक्लोस्टोमेटा हो, चाहे रेप्टिलिया हो, चाहे एव्स हो, चाहे एग लेइंग हो, चाहे, चाहे उनके पास अलग-अलग फीचर्स हो, नोटोकॉर्ड प्रेजेंट हो, नोटोकॉर्ड ना प्रेजेंट हो, but we put them under kingdom Animalia.